हेलो एवरीवन, चलो मार्केट को देखने की कोशिश करते हैं, मार्केट कहाँ मोमेंटम करेगा, हम कौन से डायरेक्शन में ट्रेड करते हैं, क्या क्या चीजें होने वाली है। अभी फिलहाल के लिए अगर आप बैंक निफ्टी का सिचुएशन को देखते हो, मैंने आपको कल के दिन पे एनालिसिस क्या बता के रखा था, क्लियर कट समझा के रखा था कि बैंक निफ्टी अगर गैप अप ओपन हो जाता है तो मैं इंटरेस्टेड नहीं रहने वाला और बाकी चीजें नहीं हो सकती। लेकिन सॉरी, अगर बैंक निफ्टी ये जगह पर या जहाँ पर या पर कहीं पर भी ओपन हो जाता है, मैं बैंक निफ्टी को सेलिंग करने के लिए बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं हूँगा। मैं बैंक निफ्टी को कहीं ना कहीं बैंक निफ्टी यहाँ से मुझे क्लियर कट पिक्चर दिख रहा है कि बैंक निफ्टी यहाँ से नीचे तो जाता हुआ आपको दिख जाएगा, लेकिन यहाँ से फिर यूटर्न मार के ऊपर आ सकता है। ये मैंने आपको कल भी समझा के रखा था और हमेशा बताने की कोशिश करता रहता हूँ कि मार्केट को अंडरस्टैंड कैसे किया जाता है। हमेशा समझो, आप यहाँ पर आप ट्रैप क्यों होते हो। लोग बोलते हैं कि मार्केट हमें ट्रैप करता है। अगर आपको मार्केट ट्रैप करता तो ये पहले से मुझे कैसे पता है कि मार्केट यहाँ से बाउंस बैक करने वाला है। अगर लोगों के लिए ट्रैप ही है मार्केट, अगर कुछ गलती ही कर रहा है तो फिर मार्केट यहाँ से ऊपर क्यों जा रहा है? जाना ही नहीं चाहिए था। अगर जा रहा है तो मुझे पता कैसे था, आपको क्यों पता नहीं है? बात को बस इतनी है कि सब कुछ चार्ट के अंदर चीजें आती है। ये कोई भी याद रखो, ये कोई भी मैजिक नहीं है। जो लोग मेरे से सीखते हैं उन लोगों को पता है कि ये मैजिक नहीं है, ये कंप्लीट और कंप्लीट चार्ट का एनालिसिस है और चार्ट का जो है वो लर्निंग है। अगर आपके पास वो लर्निंग है तो you can also make a huge money in stock market. मैं एक्चुअली मैं यहाँ पर इस बॉटम लेवल के आसपास मार्केट को बाय कर रखा था क्योंकि प्लान तो पहले से रेडी था। मैंने आपको पहले भी मेंशन किया था कि बैंक निफ्टी यहाँ पर कहीं पर भी ओपन हो जाता है, फिर नीचे जाता है, फिर यहाँ से बाउंस बैक कर सकता है। सो मैंने इसी बॉटम के अंदर अंदर मार्केट को बाय करके रखा था। बस मार्केट ने मुझे थोड़ा सा यहाँ पर क्या किया, एक बार ज्यादा नीचे आया और फिर यहाँ से वापस यूटर्न ले लिया। सो मार्केट का प्लान तो हमारा परफेक्ट था, वर्कआउट वो ऐसे ही करता है जैसे हम प्लान किया करते हैं। सो मार्केट को क्या समझा जा सकता है, 101% समझा जा सकता है क्योंकि आपके सामने चार्ट है, रिजल्ट आपके सामने है, जो चीजें बता के रखा हो उसी तरीके से मार्केट के अंदर अंदर रिजल्ट बनते जा रहे हैं। सो बस उसी बात का फायदा उठा लीजिए। दूसरी बात, बहुत अच्छा प्रॉफिट बनाया होगा हमारे स्टूडेंट्स ने। बाद में मैंने यहाँ से एग्जैक्टली इसी टॉप के आसपास से उनको सेलिंग करने का मौका दिया था। मैंने पहले ही मेंशन करके दिया था कि ये लेवल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है और यहाँ पर हम सेल कर सकते हैं, और होप उन्होंने यहाँ पर भी सेल किया होगा क्योंकि देखो आप कौन ट्रेड कर पा रहे हो कौन ट्रेड नहीं कर पा रहे हो मुझे नहीं पता, लेकिन मैं एनालिसिस जिस तरीके से देख रहा हूँ वो एनालिसिस कितनी वर्कआउट कर रही है। देखो आप ट्रेड क्यों नहीं कर पाते इस बात का आपको सिंपल बता देता हूँ। मान के चलते कि मैंने एक एनालिसिस आपको दिया, मैंने एक एनालिसिस आपको बना के दिया, अब उस एनालिसिस पे आप कॉन्फिडेंटली ट्रेड नहीं कर पाते। क्यों नहीं कर पाते? क्योंकि वो एनालिसिस क्या है, मेरी है। This is किसकी है, this is Omi sir, आप मेरी है। अब ये मेरी एनालिसिस है तो इस वजह से आप इसके ऊपर एक कॉन्फिडेंटली ट्रेड नहीं कर पा रहे हो। लेकिन अगर आप मेरे जैसी एनालिसिस करना सीख गए या फिर मेरे से सीखो या किसी और से सीखो, कोई उसकी मतलब नहीं, बात नहीं है। लेकिन अभी गणपति सीजन की वजह से फेस्टिवल में चल रहा है तो जाकर जा, जल्दी जल्दी से अपने सीट्स को बुक करवा सकते हो। दूसरी बात, बात समझो कि मैं जो आपको एनालिसिस देता हूँ ये आप भी कर सकते हो। और एक बात, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो। मैं एक नई सीरीज शुरुआत करने का प्लान कर रहा हूँ, उस सीरीज के अंदर आपको बहुत सारी चीजें दिखाऊंगा, बहुत सारी चीजें करवाऊंगा, उसके अंदर कोई टेंशन नहीं रहेगा, लेकिन कुछ प्लान है मैं आपको बता देता हूँ, याद रखना। देखो मैं आपको हर दिन एक वीडियो से, मतलब हर दिन अब एक वीडियो के अंदर मैं एक स्टूडेंट को एक्स्ट्रा डिस्काउंट दूंगा, मतलब जिसका भी बेस्ट कमेंट आएगा उसको एक एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा जो किसी को नहीं मिल पा रहा है, एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। आज आप वीडियो के नीचे आप जितने भी कमेंट करोगे, देखो मैंने कल भी बोला था उस मेंबर को मैं आज चूज कर लूंगा, आज रात को बैठकर मैं उनको चूज कर लूंगा। जितना भी मैंने पहले कमिटमेंट किया कि फ्री के एडमिशन के लिए, मैं उस वीडियोस को जाकर, कल के वीडियोस में मैंने बोला था कि फ्री का एडमिशन आपको दे दूंगा एक किसी स्टूडेंट को, तो उनको अगर कल का मैं चूज कर लूंगा कमेंट। दूसरी बात, आज के वीडियो के अंदर जो भी बेस्ट कमेंट रहेगा उसको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा उस एक स्टूडेंट्स को। तो जाओ अपने सीट्स को अपने बुक करवा सकते हो, या फिर आप जाकर अपना बेस्ट कमेंट आज के दिन पे भी डाल सकते हो। और ये मैं आपको वीक में चार दिन या दो या तीन दिन के लिए ऐसा मौका देने वाला हूं, तो उस दिन के लिए इसीलिए पूरे वीडियोस को देखिए, क्योंकि कौन से वीडियोस में मैं आपको बोलूंगा ये मैं अभी नहीं बताने वाला, तो आप उन इनडायरेक्टली किसी भी वीडियो में ये आ सकता है, तो आप लोग रेडी रहना, पूरे वीडियोस को देखते रहना। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए। सो देखो अभी कल का प्लान क्या हो सकता है। एक्चुअली बैंक निफ्टी यहाँ पर गड़बड़ी कर दिया है। बैंक निफ्टी इतना ऊपर जाकर बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए था, ये completely against the price action के अंदर अंदर ऊपर चला गया है। एक्चुअली आज बैंक निफ्टी को इतना ऊपर जाने का कोई हक ही नहीं बनता है, जाना भी नहीं चाहिए था। अब आप लोग बोलोगे, कुछ लोग बोलेंगे आप ऐसे कैसे बोल सकते हो मार्केट को इतना ऊपर नहीं जाना चाहिए था, इसको हक ही नहीं है। देखो मैं एक पर्सन, ऐसा पर्सन हूँ जो मैं डायरेक्टली बोलता हूँ, जो भी बोलता हूँ, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कोई मुझे ट्रोल करे या कोई मुझे अच्छा बोले, क्योंकि मेरी एनालिसिस और मेरा नॉलेज यहाँ पर वर्कआउट करता है, ना कि मेरे को स्ट्रैटेजी वर्कआउट कर रही है। क्योंकि स्ट्रैटेजी आज चलेगी कल चलेगी नहीं, उसकी कोई गारंटी नहीं है। सो होप आप इतना समझ गए होंगे। देखो ऑलमोस्ट बैंक निफ्टी है ना 50,800 के आसपास आसपास से क्लोजिंग के आसपास जाना चाहिए था, इसके ऊपर इसकी क्लोजिंग नहीं होनी चाहिए थी। ये fifty one thousand, fifty one thousand one hundred के आसपास आसपास चला गया और इतना ऊपर जाकर क्लोजिंग करने का टाइम करा। ये हमारे लिए थोड़ा सा कल के लिए ट्रेड करने के लिए बढ़िया नहीं रहेगा। देखो मैं कोशिश कर रहा था ना कि मार्केट अगर यहीं पर अंदर अंदर क्लोजिंग हो जाता ना, मेरे लिए आने वाले टाइम के लिए बहुत बड़ा सेलिंग के लिए मार्केट यूटर्न के लिए मैं दिख सकता था कंटिन्यूशन में। लेकिन आज का सिचुएशन को देखने के बाद, ये मोमेंटम को देखने के बाद मेरा मन थोड़ा सा यहाँ पर अभी अभी बोलते हैं ना कि डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा इस मोमेंटम को, क्योंकि कल के दिन पे कोई बढ़िया मोमेंटम नहीं मिल पाएगा अगर ऐसा क्लोजिंग हो जाता है। लेकिन कौन से डायरेक्शन में मोमेंटम मिलेगा, कब क्या होने की बात करेगा, उन चीजों को डिटेल्स में देखने की कोशिश करेंगे। चलो मान के चलते हैं कि बैंक निफ्टी अभी ये जगह के अंदर अंदर कहीं पर भी ऊपर जाकर क्लोज कर पा रहा है और हम मानते हैं कि बैंक निफ्टी फ्लैट ओपन हो जाए, बैंक निफ्टी फ्लैट अंदर अंदर ओपन हो जाए। मैं अगर बैंक निफ्टी फ्लैट ओपन होने के बाद अगर गलती से भी यहां से अपसाइड चला जाता है, गलती से भी, जो कि ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 51,200 एंड 250, अगर ऐसे तरीके से कहीं पर भी चला जाता है, भाई साहब ये मार्केट मेरे लिए फिर से वापस जाकर एक साइडवेज मार्केट बन जाएगा और ये फिर से मार्केट में पूरी खिचड़ी बना डालेंगे और हमारा दिमाग खराब कर रखेंगे। क्योंकि खूब हम थोड़ा सा कोशिश किए थे कि भाई चलो ट्रेंडिंग में आ चुका है, यहाँ पर आकर थोड़ा बहुत रुकेगा या फिर यहाँ पर कुछ भी करता है फिर कंटिन्यूशन में चला जाएगा तो बढ़िया पैसा बनाएंगे। ये भाई साहब ने तो फिर यही कर दिया कि मैं तो बस आपको कुछ देने ही नहीं वाला, नीचे चला गया फिर से वापस इसी रेंज के अंदर अंदर चला जाएगा। देखते कल का दिन है हमारे पास, हम इतने जल्दी मार्केट को डिसीजन नहीं ले पाएंगे, पहले देखते हैं और फिर डिसीजन लेंगे, डोंट वरी अबाउट दैट। चलो मानते हैं कि मार्केट यहाँ पर ओपन हो जाता है फिर ऊपर चला जाता है, मेरे लिए मार्केट कंप्लीटली हॉरिबल मार्केट बन जाएगा, क्योंकि ऊपर के साइड में फिर 51,500, 51,450 ये सारे लेवल मार्केट के लिए एक बार सॉरी गाइस 51,500, 51,500, 450, ये जो सारे लेवल्स बनेंगे वो फिर से मार्केट के लिए ऊपर के लेवल पे एक इंपॉर्टेंट लेवल बन जाएंगे, फिर मार्केट के लिए नीचे भी इंपॉर्टेंट लेवल बन जाएंगे और फिर मार्केट यहाँ पर साइडवेज टू वॉलेटिलिटी क्रिएट करने के लिए फिर से रेडी हो जाएगा। और फिर ये एक्सपायरी भी आने वाला टाइम के लिए मार्केट साइडवेज हो सकता है अगर कब, लेकिन गलती से भी बैंक निफ्टी ये जगह पर ओपन होने के बाद अगर सीधे ऊपर चला जाता है तो फिर ये मेरे लिए थोड़ा सा डिफिकल्टीज क्रिएट हो जाएगा। लेकिन ऊपर जाते हुए मुझे पिक्चर क्या दिख रहा है, फ्लैट ओपन होने के बाद मार्केट ऊपर इतनी जल्दी नहीं जा पाएगा, पहले थोड़ा जाएगा फिर तेजी से नीचे गिरेगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर तेजी से गिरेगा। मेरा एक क्लियर कट आपको मान बता देता हूं, मैं सेलिंग अभी तभी करने वाला हूं जब बैंक निफ्टी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 50,850, 800 ये सारे लेवल के नीचे जब तक बैंक निफ्टी नहीं जाएगा मैं बैंक निफ्टी को सेल करने के लिए रेडी नहीं हूं, क्योंकि ये सारा झोल झाल झपाटा इसके अंदर मैं मार्केट में वापस फंस सकता हूं और मुझे फंसना नहीं है। आप सबको पता है जब मार्केट बड़ा मोमेंटम देता है हम पूरा मार्केट से कैच करने का कोशिश करते हैं और मार्केट जबरदस्त पैसा देता है। कल के दिन पे मुझे नहीं लगता कि मार्केट कुछ बढ़िया पैसा दे देगा। अगर गलती से भी बैंक निफ्टी सीधे गैप ओपन हो जाता है जो कि 51,200, अगर 200 प्लस माइनस ऊपर नीचे 50 पॉइंट, मतलब प्लस या फिर माइनस 50 पॉइंट अगर ऊपर नीचे कुछ भी कर जाता है, ये मार्केट मेरे लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट मार्केट हो जाएगा। फिर मैं जल्दबाजी करके ट्रेड करना पसंद ही नहीं करूंगा, मैं वेट करना पसंद करूंगा, क्योंकि यहाँ पर मार्केट ओपन होने के बाद ये मार्केट ऊपर भी जा सकता है, नीचे भी जा सकता है, इसकी कोई गारंटी मुझे नहीं मिल पाएगी, कोई क्लियरिटी मुझे मिल नहीं पाएंगी। सो let it सी कि देखते कि क्या प्लान हो सकता है, क्योंकि फिर कंफ्यूजिंग वाला सिनेरियो क्रिएट हो जाएगा, मैं खुद कुछ नहीं कर पाऊंगा। सो आप भी क्या कर सकते हो, मैं भी थोड़ा सा वेट करना ही पसंद यहाँ पर कर सकता हूँ, क्योंकि मेरे लिए ऑलमोस्ट 350, 400, मतलब ये जो पिछला जोन था हमारा, ये जोन देखो, ये जोन में काफी टाइम स्पेंड किए थे हम। यहाँ पर ओपन होने के बाद यहाँ पर ओपन होते फिर से जाकर अगर इस रेंज में फंस जाते तो फिर से एक हमारे लिए साइडवेज टू वोलेटाइल जोन बन जाएगा और फिर हम कुछ नहीं कर पाएंगे बढ़िया तरीके से। तो let it सी के देखते कि क्या कर पाता है और क्या नहीं कर पाता है। मेरे लिए सबसे बेस्ट कल के दिन पे तभी हो सकता है कि मार्केट सीधे गैप डाउन ओपन हो जाए, 50,800 के नीचे अगर सीधे डायरेक्टली गैप डाउन मार्केट अगर ओपन हो जाता है, मेरे लिए ये मार्केट थोड़ा सा इंटरेस्टिंग मार्केट बन जाएगा, क्योंकि इतना भी ज्यादा ऊपर चला गया, इस मोमेंटम में कुछ भी दम नहीं था और डायरेक्टली हम गैप डाउन ओपन हो रहे, मेरे लिए थोड़ा सा एक जबरदस्त तरीके से एक इंटरेस्टिंग मार्केट क्रिएट हो जाएगा। फिर उसके बाद मैं सिंपल क्या प्लान बनाऊंगा, मार्केट यहाँ पर कहीं पर ओपन हो जा रहा है, मार्केट सीधे नीचे चला जाने दूंगा मैं पहली बार में, और फिर वापस मार्केट यहाँ पर रोक के फिर गिर जाता है, तब मैं यहाँ पर कहीं ना कहीं मार्केट को सेल करने का ट्राई कर सकता हूँ और मेरे लिए एक बढ़िया मोमेंटम फिर से मिल सकता है। लेकिन या फिर गैप अप हो या फिर फ्लैट ओपन हो, मैं डायरेक्टली कोई भी ट्रेड करने के लिए रेडी नहीं होने वाला, मेरा एनालिसिस कुछ इसके लिए रेडी नहीं हो पा रहा है। एक ही चीज यहाँ पर हो सकती है, मार्केट ओपन होने के बाद बहुत टाइम तक यहीं पर रुका रहे और गलती से भी जाकर fifty one thousand, fifty one thousand, almost 51,050 को बैंक निफ्टी गलती से भी टच ना करे, एक बार बार अगर इसके नीचे नहीं आता है और फिर यहीं पर ऊपर ऊपर होल्ड करने लगता है और फिर निकल जाता है, तब मैं कुछ सोच सकता हूँ कि यहाँ पर जाकर मैं 40% क्वांटिटी के साथ ट्रेड करना पसंद कर सकता हूँ। इससे ज्यादा मैं क्वांटिटी यहाँ पर पंच नहीं करने वाला मार्केट में। हो इतना अभी तो के लिए समझ ही चुके होंगे। चलो अभी बैंक निफ्टी को, निफ्टी को देखने की कोशिश करते हैं, निफ्टी क्या कर सकता है।
आज भी देखो बैंक निफ्टी ने आज भले ही गड़बड़ी कर दिया हो, निफ्टी थोड़ा बहुत मेरे लिए सही था, क्योंकि ये ये रानी थी कि वो ज्यादा ऊपर तो नहीं गई है, क्योंकि आप देखा जाए तो ये निफ्टी ने जिस तरीके से प्लान बना के रखा था हमने, एक बहुत बड़ी कैंडल बनी है, तो कहीं ना कहीं इस तरीके से कैंडल यहाँ पर बनती हुई दिख जाएगी। तो इसी तरीके से कहीं ना कहीं निफ्टी के अंदर भी मुझे कैंडल अभी थोड़ी बहुत उस तरीके से कैंडल बनती हुई दिख रही है। तो जिस तरीके से हमने प्लान बनाया था उसी तरीके से ये निफ्टी रानी ने कैंडल हमारी बना चुकी है। तो होप आप अभी के लिए समझ गए होंगे। देखो निफ्टी में कैसे ट्रेड करेंगे, देखो निफ्टी आपको कल के दिन पे भी वापस कंफ्यूज करेगा, लेकिन निफ्टी थोड़ा अच्छा भी लग रहा है कंपेरेटिवली बैंक निफ्टी से, निफ्टी मेरे लिए अच्छा भी है। एक गैप डाउन अगर मिल जाता है ना, एक स्लाइटली गैप डाउन 24,850, 24,860, ये सारे लेवल के नीचे अगर बैंक निफ्टी अगर गैप डाउन ओपन हो जाता है तो मैं एक सिंपल सा प्लान करूंगा। पहली बार में मैं निफ्टी को डायरेक्टली टच नहीं करूंगा, एक बार निफ्टी को यहाँ ओपन होने दूंगा और फिर निफ्टी ये जगह जाने के बाद किस तरीके से यहाँ पर वेट करने के बाद क्या ऊपर चला जाता है फिर नीचे चला जाता है। अगर डायरेक्टली यहाँ पर निफ्टी होल्ड करके ऊपर चला जाता है, मैं निफ्टी को बाय करने के लिए बिल्कुल भी रेडी नहीं होने वाला, क्योंकि ये लेवल निफ्टी के लिए बाइंग का लेवल हो नहीं सकता। लेकिन यहाँ पर ओपन होने के बाद अगर निफ्टी नीचे की साइड में चला जाता है तो मैं एक बार ट्रेड करने का जरूर प्लान क्रिएट कर सकता हूँ। और फिर मेरे जो टारगेट निकल के आएगा 24,800 का पहला टारगेट, फिर जाकर 24,000 ऑलमोस्ट 740 का दूसरा टारगेट, और अगर यहाँ पर आकर मार्केट होल्ड कर जाता है उसके बाद और भी बड़े टारगेट्स के लिए मैं निफ्टी को होल्ड कर सकता हूँ। लेकिन उस कंडीशन पे बैंक निफ्टी को गैप डाउन ओपन होना पड़ेगा, तभी ये चीजें वर्कआउट कर जाएगी, वरना क्या हो जाएगा बैंक निफ्टी की वजह से फिर निफ्टी भी यहाँ पर वोलेटिलिटी क्रिएट कर सकता है। अगर हम गैप अप ओपन हो जाते हैं ऑलमोस्ट 25,000 के आसपास आसपास कहीं पर भी ओपन हो जाते हैं, हमारे लिए मार्केट थोड़ा सा हॉरिबल मार्केट क्रिएट हो सकता है। मैं कुछ भी ट्रेड नहीं करूंगा, मैं पहले मार्केट यहाँ पर ओपन होने के बाद अगर मार्केट नीचे चलने लगता है सीधे सीधे, यहाँ पर ओनली 20% क्वांटिटी को पहले सेल करना स्टार्ट कर जाऊंगा, क्योंकि मुझे हाईली चांसेस लग रहे हैं यहाँ पर मेरा स्टॉप लॉस हंटिंग हो सकता है या फिर मेरा स्टॉप लॉस यहाँ पर कट हो सकता है, मुझे क्लियर कट दिख रहा है। लेकिन अगर फिर यहाँ पर जाने के बाद मैं फिर थोड़ा नीचे चला जाता हूँ और 20% क्वांटिटी के साथ मार्केट फिर सीधे नीचे चला जाता है और फिर मुझे यहाँ पर आने के बाद कुछ एक बढ़िया मौका मिलता है और ज्यादा सेलिंग करने के लिए, तो फिर मैं यहाँ पर क्वांटिटी को ऐड करूंगा। नहीं तो फिर मार्केट में क्या हो जाएगा, यहाँ पर ओपन हो जाएगा, थोड़ा बहुत नीचे जाएगा और फिर बाउंस बैक कर सकता है। इस तरीके से प्लानिंग में मेरा ज्यादा बड़ा नुकसान नहीं होना चाहिए, क्योंकि मार्केट का क्लोजिंग बढ़िया मुझे नहीं लग रहा है। कंपेरेटिवली निफ्टी का तो थोड़ा बहुत सही है, लेकिन निफ्टी तभी बेस्ट रेट मिलेगा जब हमें गैप डाउन क्रिएट हो जाए। अगर एक गैप डाउन अगर हमारा बन जाता है तो थोड़ा सा चलो अच्छी बात बन जाएगी, थोड़ा सा अच्छी क्लियरिटी मिल जाएगी, उसके बाद ही कुछ बढ़िया ट्रेड कर पाएंगे। अभी के लिए इतना ही, मिलता हूं आपको नेक्स्ट में, तब तक के लिए thank you so much guys, take care.